कि खूब ढूड़ा तो फकत एक निशानी निकली मेरे बुक में तेरी तस्वीर पुरानी निकली अब थोड़ा सा पीछे के लोग अगर एलक्षन में ना खड़े हैं तो लगाए ताली अभी आदा घंटे के बाद फैसला हो जाएगा कि आप जीत रहे या हार रहे हैं मुझे पता है कि अल्ला ताला ने आपको खड़े होने के लिए पाउ दिया है तो बैठने के लिए भी कुछ दिया होगा आप समझ गए होंगे शेर देखे शायरी इशारे कनाय का नाम है आप देखे हजरात के खूब ढूड़ा तो फकत एक निशानी निकली हरे मेरे भुक में तेरी तस्वीर पुरानी निकली जिसको मालूम न था प्यार महबबत क्या है वो भी पगली मेरी बचपन की दिवानी निकली जिसको मालूम न था प्यार महबबत क्या है वो भी पगली मेरी बचपन की दिवानी निकली आईए मेरे दोस्तों बहुत देर से तमाम शायरों ने काम किया दाए जानी मेरी माए बहने बैठी हुई है अगर आप एजाज़त दे दे तो मैं मा के हवाले से शेर पड़के पाकीजा महाल बना के मैं शंकर कैमूरी को आपके हवाले करता हूँ उनके बाद हमारे असद बस्तवी साहब बैठे हुए है और उनके बाद आपकी जो है बेहतरीन महबूब शायरा मेरे दोस्तों यकीन जानिये कि असद राचवी साहब इससे पहले सुपॉल सुरिफ चादनी शबनम को सुनने के लिए आ गए और आज मेरे साथ वो खुद फलाइट से यहां आ गए है मेरे दोस्तों इन्शालला इनोंने का कि एक फरवरी के बाद मैं वहां मुशारा तैय करूंगा जो तारीख ही ने लेनी है मैं शुकुरिया आदा करता हूँ इनको मुबारक बात पेश करता हूँ के यहाए है एक शेर पड़ना चाहता हूँ देखे लाद जिनको अपनी माँ से महब्बत है एक मरतबा तालियों से मुझे अजासत दे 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 वाँ अच्या जिनको अपनी साथ से महब्बत है वो भी ताली मार दीजए देखता हूँ किसमें दम ज्यादा है वाह इदर ज्यादा है भाई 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 शेर दो कहा है अधराद के महनत के एवज वो कोई उजरत नहीं मांगी कसम खुदा की पूरी रात की शायरी वावाही में खत्म हो जाए इस शेर को रख लेना मेरे दोस्त अले जाना महनत के एवज ओ कोई उजरत नहीं मांगी अरे दुनिया से कोई हस्बे जरूरत नहीं मांगी अरे ये मा का जिगर है के लहू अपना पिला कर बच्चों से कभी दूद की कीमत नहीं मांगी ये मा का जिगर है के लहू अपना पिला कर बच्चों से कभी दूद की कीमत नहीं मांगी, एक शेर समात कर ले मेरे दोस्तों, मेरे महले में एक लड़की रहती है, मेरी साथी थी पढ़ने के जमाने में, लेकिन गुंगी थी, जिब आल्ला किसी से कुछ चिंता है, तो उसको अलग से बहुत चीद दे देता है, जैसे कभी कभी कहा करता हूँ, कि अगर हो सामने दुश्मन तो अपना रुख बदलता हूँ, मसाइब में उलहच कर भी सलीके से समलता हूँ, और अगर मैं पैर से माजूर हूँ, तो क्या हुआ लोगो, मुजाहिद नाम है मेरा हमेशा तेज चलता हूँ, हगी नहीं, तो अल्ला भान ने का कि भाईया आपको कुलसुम ने बुलाया है, तो वो तो गुंगी है, वो अपने उनको बेटा पैदा हुआ लड़का, तो वो जाते ही मैं कमरे में इंग करता हूँ, सलाम करके तो मेरी टोपी निकालके अपने बेटे के सर पर रख देती है, तो मैंने कहा मैंने करके उनके घर के लोगों ने बताया, मेरे दोस्तों मैं बात ये कहना चाहता हूँ, कि मा अगर तवाइब भी हो तो उनके कदमों के नीचे जन्नत है, मा अगर गुंगी भी हो तो अपने बेटे के हक में कैसे दौा करती है, मैंने जब उनके चेहरे को देखा, कि एक म मा तो क्या हवाले कर रहा हूँ, हर एक इहसास के हक को तो अदा करही लेती है, कहा है दर्द, ये उसका पता तो करही लेती है, हर एक इहसास के हक को तो अदा करही लेती है, हरे कहा है दर्द, ये उसका पता तो करही लेती है, मेरे चेहरे को तक कर आसमा को तकने लेती है, मेरे मा गूंगी है लेकिन दौा तो करही लेती है मेरे चहरे को तक कर आसमा को तकने लगती है मेरे मा गूंगी है लेकिन दौा तो करही लेती है आईए मेरे दोस्तों मैं नहायती अद्बोहितराम के साथ अपने सिनियर शायर शंकर कैमूरी से गुदारिश कर रहा हूं कि वो तश्रीफ लाए और अपनी कीतों से गजलों से नजमों से हम सामय इनको नवाजे इस शेर के साथ उनका इस्तक्भाल है कि शाकार हो तो भेज़ बता कि उनहीं देते शाकार हो तो भेश बता क्यों नहीं देते आए राम हमें अपना पता क्यों नहीं देते हम कागजी रावन को हर साल जला देते हैं तुम भी तरी रावन को जला क्यों नहीं देते जोर दावतालियों से इस्तखवाल करें हजराब मैंने पहले बताया था है शंकर कैमूरी साफ की एक किताब है जिनके ये मसनिफ है अकीदत के पूल खान दाने नुभूत के कद्मों में आए है अबना बबना कीजिए अबना टेखो बबना जाना कीजिए खारवाजगे अबना अबना फोटो है लिए अबना वोई अबना मैं व्होटो है अकीदत के फूल ना तो मनकबत की किताब है के सुनने के मूड में है हेलो आवाज कहां से आ रही है ये आता करे हेलो आवाज आप लोग मिल रही है ना मिल रही है तो ठके हुए है या शंकर केमूरी को सुनना चाहते हैं एक बार एक बार जर्णा सा हलाकि रवायत नहीं है तो भी एक बार दोरदार तालियां बजा करके एक बार हुआ आतीजिए अभी नादिमे मुशायरा बहुत मेहनत करना है इसके बाद आपको असद भाई को सुनना है और मोतरमा चांदनी शबनम साहबा को भी आपको सुनना है और अभी हमारे सीमानचल की शान तबरेज हाश्मी वो क्या-क्या गजल में वो कह रहे थे कपड़ा सुखाने ये वो सब कह रहे थे मुझे चार मिस्रे याद आ गए कि ये जिन्दगी की आखरी सौगाट चूम लूँ ये जिन्दगी की आखरी सौगाट चूम लूँ अगर जहां से उन्होंने खत्म किया अगर वहीं बात पहुँच जाए तो आप अपनी जोरदार तालियों से बताईएगा ताकि मेरा भी मूड बन जाए कुछ पढ़ने का मैंने कहा कि ये जिन्दगी की आखरी सौगाट चूम लूँ खंजर के साथ रसमे मुलाकाट चूम लूँ गर्दन कटी और खून का कत्रा नहीं गिरा जी चाहता है कातिल के हाथ चूम लूँ ये जिन्दगी की आखरी आखरी सौगाट चूम लूँ खंजर के साथ रसमे मुलाकाट चूम लूँ ये जिन्दगी की आखरी सौगाट चूम लू खंजर के साथ रसमे मुलाकाट चूम लू गर्दन कटी और खून का कत्रा नहीं गिरा में चाहता है कातिल के हाथ चूम लो कि ऐसे वह हैं दर्दार तालियां बजा दिये दोड़ने और राए जो इन्हों ने बुलाया मोहदीपूरें में वही से आप लोगों से भी तारूफ हुआ परचे हुआ आप लोगने बुलाया एक वार हम चाहते हैं कि दानिश मुहदिपूरी के लिए वे एक बास दोरदार तालियां बजा दीजे मैं ये कह रहा था कि मातम हमारी मौत का शहनाईयों में है मातम हमारी मौत का शहनाईयों में है मातम हमारी मौत का शहनाईयों में है जिसके लिए मरे वो तमाशायों में है और तु लाख आसमा तक, तु लाख आसमा तक, एमारत बुलंद कर, बुनियाद तो जमीन की गहराईयों में हैं। सुनने के मूर में हैं, एक बार हुसैनी जजबा हम देखना भी चाहेंगे और ये च्छे मिस्रे शंकर कैमूरी के करवला ये नोंखे नेजा पर नवाशय रसूल हजति अम AN' हुसैन आलिससwnाम का सर्य मुबार्रक आसमा और शंकर कैमूरी के छे मिस्रे। मुमिनों तुम्हारी ये पहचान बन गया तो जन्नस कर्बला का उमैदान बन गया तो मदफन तुम्हारा अख्बरे जीशान बन गया और नैजे पे जब बलंद हुआ सर हुसाइन का तो शिहरा मेरे इमाम का कुरान बन गया वाँ भई वाँ कि वाव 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 कि अगया है अगया है तो यह दो बारा भी आप लोग उसी तरह से दाथ देनी पड़ेगी इसके इसके मुझीब भाई सब ठीक है इसके हुसाइन हासिले इमान बन गया, ईhe मुवमिनों तुम्हारी पहचान बन गया, जन्नसा कर्बला का उमैदान बन गया, उ장俺द दुम्हारा बने दिशान बन गया, और नेजे पे जब भलंद हुआ सर हुसाइन का तो चेहरा मेरे माम का चेहण का कैस साहव आप माजी साहव माजी साहव माजी आप वहीँ 2 minutes बैठे रहे 5 minutes बैठे रहे नां 5 minutes के बढ़े रहे मगत् αमय 카zelf right or how sudah Ima Montator Charlie Landi कर दो शुकर में चले गहें किRA निरंजन जी चलिये मैं यह verse mmm यह कर दो किаций कामन्ष ऑज किました का मंच आज कि मीच मंच से और इसी तरह से व्यदारी का सुबूत दिए कि आदमी को साहिबे एक पेगाम गया कि आदमी को साहिबे किरदार होना चाहिए आदमी में जजबे इसार होना चाहिए पहले हम है आदमी फिर हिंदु मुस्लिम और कुछ आदमी को आदमी से प्यार होना चाहिए वाँ भई वाँ आदमी को आदमी से प्यार होना चाहिए यह बहुत अच्छा सुन रहे हैं अब धीजरे मेरा भी मूट बन गया भाई साहब आप बढ़ जाए भाई साहब भाई साहब बढ़ जाए वहीं पर जाए मैंने कहा कि आदमी को साहबे किरदार होना चाहिए पहले हम है आदमी फिर हिंदू मुस्लिम और कुछ आदमी को आदमी से प्यार होना चाहिए और चार मिसरे और सुनिये कि वो आदमी तलाश हो जो करके ये दिखा दे पत्थर को मोम कर दे शीशे को दिल बना दे क्या बात है और लाया हूँ बंद करके मैं साफ बोत लो में किस जात का लहू है कोई डॉक्टर बता दे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छा शेर और अच्छा शायर वो आदमी तलाशो जो करके ये दिखा दे पत्थर को मुम कर दे शीशे को दिल बना दे और लाया हूँ बंद करके मैं साफ बोतलों में किस जात का लहू है कोई डॉक्टर बता दे और चार मिस्रे आप सुनिये ये हमारे तबरेज भाई ने गुजरात का नाम लिया चार मिस्रे सुनिये सुनने के मूड में हैं चार मिस्रे पेश करता हूँ के कि बढ़ से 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 लेकर हम किसी शहर को गुजरात न होने देंगे। लेकर हम किसी शहर को गुजरात न होने देंगे। और आप समझे लें इधर निरंजन जी और अब्दुलमाजी साहब, इधर शंकर और मुजाही साहब, तबरेज हाश्मी और मोनिका, मोहन, आप समझे लें ये क्या है? यही तो हिंदूस्तान है। और जो लोग तोड़ने की कोशिश करते हैं, उनसे कहें कि नर्पत गंज में हिंदूस्तान बसता है। वाँ, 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 तब बहुत अच्छे हैं, यह हिंदूस्तान हैं, यहाँ हिंदूस्तान बसता है। आप समझ लेंजिए, इसलिए मैं कहता हूँ कि हर वक्त मेरी इन आखों में, इश्वर भी रहे, अल्ला भी रहे। हर वक्त मेरी इन आखों में इश्वर भी रहे, अल्ला भी रहे, हर वक्त मेरी इन आखों में इश्वर भी रहे, अल्ला भी रहे, हिर्दय में भजन होता भी रहे, होटों पे मेरे कलमा भी रहे, दिल इल्ला पढ़ता भी रहे, हर योम नमजबता भी रहे, तो तस्बीह रहे, माला भी रहे, पूझा भी रहे, सजदा भी रहे, तो इमान धर्म का दोर चले, तो हिंदू भी पीए, मुस्लिम भी पीए, पीने का मज़ा तब आयेगा, के जमजम भी रहे, गंगा भी रहे ये है शंकर के मूरी हर वक्त मेरी इनाखों में हर वक्त मेरी इनाखों में इश्वर भी रहे अल्ला भी रहे हर वक्त मेरी इनाखों में इश्वर भी रहे अल्ला भी रहे हिर्दाय में भजन होता भी रहे होटों पे मेरे कलमा भी रहे दिल इलल्ला पढ़ता भी रहे, हर्योम नमहजपता भी रहे, तस्वीह रहे, माला भी रहे, पूजा भी रहे, सजदा भी रहे, तो इमान धरम का दौर चले, हिंदू भी पिए, मुस्लिम भी पिए, पीने का मज़ा तब आएगा, कि जमजम भी रहे, गंगा भी रहे, एक पै लिए बैठे हो, खुल को तुम आमिले कुरान की ये बैठे हो, और गीता कहरा शलोक पी ये बैठे हो, मजभव धर्म का एक जालसी ये बैठे हो, धर्म की यार में इस देश को तुम बाट गए, कैसे भाई हो के भाई का लहु चाट गए, वो लहु जिसकी जरूरत थी जो श्खाता था जो लगदाख और नेफा के लिए जिसको रखा था शहीदों ने सुरक्षा के लिए वो लहु चाहिए अब देश की रक्षा के लिए उसको टाटा की फजाओं में उड़ाया तुमने और अलीगर के बाजारों में बहाया तुमने अहमदाबाद की सरकों पे सरतीला से तुमने मासूम के सीने पे चला दी तो पिल तुमने दातों से बदन फूर सा खरोच लिया दूद पीते हुए बच्चों के जिगर नो चलिया अभी आपस के तफर कात मिटा दो यारो देश में एक ता के फूल खिला दो यारो तो चोटी वाले हो तो डारी से महबत क करना डागी वाले हो तो चोटी की हफाज़त करना है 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 दोस्तों यह है हैंदोस्तान है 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 अरे जिन्दाबाद जिन्दाबाद अरे मुशायरा काम्याब हुआ अरे बाबाबाद शंकर जिन्दाबाद अरे जिन्दाबाद शंकर जिन्दाबाद अरे फिर परो यहां चाहि जिन्दाबाद जिन्दाबाद इसे कहते हैं गंगाजमनी तहजीब नर्पत गंजवादो आपको आपका मुशारा कामियाब मुबारक हो मैंने कहा कि दोस्तो गोद में इंजील लिए बैठे हो खुड को तुम आमिले कुरान किये बैठे हो और गीता कहरत लोग पिये बैठे हो मजभव धर्म का एक जाल सिये बैठे हो अर धर्म की यार में इस देश को तुम बांट गए कैसे भाई हो के भाई का लहु चाट गए वो लहु जिसकी जरूरत थी तिरंगा के लिए जोश खाता था जो लद्दाक और निफा के लिए जिसको रखा था शहीदों ने सुरक्षा के लिए वो लहु चाहिए अब देश की रक्षा के लिए उसको टाटा की फजाओं में उड़ाया तुमने और अलीगर के बाजारों में वहाया तुमने और वो हमदाबाद की सरकों पे वो सरती लाशे तुमने मासूमों के सीने पे चला दी तोपे तुमने दांतों से बदन फूर सा खरोंच लिया दूद पीते हुए बच्चों के जिगर नोच लिया दिन की सुरज मुखी और रात की रानी रूटी बंद कमरे में सुहागन की जवानी रूटी तो अब भी आपस के तफरकात मिटा दो यारों देश में एक ता के फूल खिला दो यारों के चोटी वाले हो तो डारी से महबत करना डारी वाले हो तो छोटी की हफाज़त करना क्या बात है वै वाई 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 आज नर्पत गंज के कोमियक जहती के इसे स्टेज से एक पैगाम ये नर्पत गंज पूरे बिहार को ही नहीं पूरे हिंदुस्तान को ये दे रहा है कि आए वतन के मुजाहिदों जागो मादरे हिंद के शेरों जागो आए वफादार दिलेरों जागो राम रहमान के प्यारों जागो गांधी नहरू के दुलारों जागो फिर ही माला पुकार करता है उतेरा ही इंतजार करता है सरहदे मुलक की बुलाती हैं सिंद्ध की वादियां जगाती हैं, इस चमन की बहार तुमसे है, देशमा का सिंगार तुमसे है, आरियों की तुम ही कहानी हो, तुम शहिदों की जिंदगानी हो, जोश्खाता हुआ लहू तुम हो, हर सुहागन की आबरू तुम हो, तुमको दुश्मन भी बीर कहते हैं, रा एग को जुठाटिय। आंध्रहा के दयार से आओ और बन के आंधी बिहार से आओ आरे शंकर जी को बुलाईए जोरदार तालियों से अरे जोरदार तालिया शंकर जी के लिए वाँ भाई वाई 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 व काथ काथ